नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से Congress का नया अध्यक्ष बनाने को लेकर बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। जी आपको बता दें, इस बार Sonia Gandhi की जगह राहुल गांधी नहीं बल्कि Sharad Pawar को अध्यक्ष बनाया जाएगा। ऐसी ही खबर राजधानी दिल्ली से लेकर महाराष्ट्र की राजनीतिक सर्कल में गुरुवार को तेजी से चली कि एनसीपी के प्रमुख Sharad Pawar यूपीए के अगले चेयरपर्सन होंगे। अब Sharad Pawar के यूपीए अध्यक्ष बनने की अटकलों पर Congress, एनसीपी और शिवसेना ने बड़ा बयान जारी किया है। जी आपको बता दें, जब से Congress का गठन हुआ है तब से Congress अध्यक्ष Sonia Gandhi यूपीए की चेयरपर्सन है। कहा जा रहा है कि अपनी खराब सेहत के कारण और Congress में नेतृत्व परिवर्तन की मांग और अपने राजनीतिक सलाहकार अहमद पटेल के निधन के बाद से Sonia Gandhi राजनीतिक जिम्मेदारियों से पूरी तरह से मुक्त होना चाहती हैं और एनसीपी के प्रमुख एवं महाराष्ट्र के दिग्गज नेता Sharad Pawar यूपीए के अगले चेयरपर्सन हो सकते हैं। हालांकि आपको बता दें, राहुल गांधी ने पहले ही पूरी तरह से इनकार कर दिया है कि वो Congress के अध्यक्ष नहीं बनेंगे, जिसके बाद से Congress अध्यक्ष बनाने को लेकर प्रियंका गांधी सहित कई नाम सामने आए। अब एनसीपी के मुखिया Sharad Pawar को अध्यक्ष बनाने की बात सामने आई है। जी हाँ दोस्तों, पूरे खबर के बारे में आपको विस्तार से जानकारी देंगे, लेकिन इससे पहले आपको क्या लगता है, क्या Congress का अगला अध्यक्ष गांधी परिवार से ही होना चाहिए या फिर क्या या फिर क्या Sharad Pawar को Congress का अध्यक्ष बना देना चाहिए, जैसी अटकलें चल रही हैं। अपनी राय कमेंट कर जरूर बताएं। साथ ही इस वीडियो पर अपना एक लाइक जरूर दें, क्योंकि आपका एक लाइक ही हमारे लिए महत्वपूर्ण है। और साथ ही इस वीडियो को शेयर भी करें। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें, एक बार फिर से देश की राजनीति में बड़ा बदलाव होने के संकेत मिल रहे हैं। Congress के अगले अध्यक्ष को लेकर एनसीपी प्रमुख Sharad Pawar का नाम सामने आया है। राजनीतिक गलियारों में चर्चा है कि आने वाले समय में Sonia Gandhi यूपीए अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे देंगी और एनसीपी प्रमुख एवं महाराष्ट्र के दिग्गज नेता Sharad Pawar यूपीए के अगले चेयरपर्सन हो सकते हैं। आपको बता दें, टाइम्स ऑफ इंडिया के मुताबिक Sharad Pawar के बारे में यह चर्चा कुछ अखबारों में प्रकाशित लेखों से हुई है। इसके बाद गुरुवार को एक टीवी चैनल ने यह खबर चलाई, जिसके बाद बाकी मीडिया में भी यह खबर चलने लगी कि Sharad Pawar यूपीए के अगले चेयरपर्सन हो सकते हैं। जी आपको बता दें, सूत्रों के मुताबिक Sonia Gandhi अपने खराब सेहत के कारण यूपीए प्रमुख के रूप में आगे कार्यकाल जारी रखने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं है। अब वह मुख्य धारा की राजनीति में बहुत ज्यादा सक्रिय भी नहीं दिखती हैं। ऐसे में Sonia Gandhi के पद छोड़ने के बाद महाराष्ट्र से Pawar the great old man Congress के नेतृत्व वाले गठबंधन यूपीए का नेतृत्व कर सकते हैं। हालांकि आपको बता दें, Sharad Pawar एक अनुभवी राजनेता होने के नाते यूपीए के सहयोगियों के बीच बहुत सम्मानित भी हैं। वह अपने गृह राज्य महाराष्ट्र में काफी रसूख रखने वाले शख्स भी हैं। कांग्रेस नेताओं का एक वर्ग यह मानता है कि Sharad Pawar को यूपीए का अध्यक्ष बनाया जाना चाहिए, क्योंकि राहुल गांधी स्पष्ट तौर पर यह कह चुके हैं कि वह कांग्रेस अध्यक्ष पद संभालना नहीं चाहते हैं और वो अपनी मां Sonia Gandhi की जगह यूपीए अध्यक्ष बनने के लिए तैयार भी नहीं है। हालांकि Sharad Pawar के अध्यक्ष बनने को लेकर कांग्रेस नेताओं में सहमति भी बनी है। आपको बता दें, कांग्रेस नेताओं के एक वर्ग को लगता है कि राहुल गांधी को यूपीए के मुख्य चेहरे के रूप में पेश किया जा सकता है, लेकिन Sharad Pawar यूपीए अध्यक्ष के रूप में बेहतर विकल्प हैं। पवार की पार्टी एनसीपी और कांग्रेस महाराष्ट्र में मिलकर सरकार भी चला रही है, तो इस अटकलों को ज्यादा बल मिलता है। हालांकि आपको बता दें, शिवसेना ने भी इस बात से समर्थन किया है। जी आपको बता दें, किसी कानून के मुद्दे को लेकर हाल ही में विपक्ष के नेताओं ने भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से मुलाकात को लेकर एकत्रित हुए थे। इसमें राहुल गांधी की मौजूदगी के बावजूद प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व Sharad Pawar ने ही किया था। पवार के यूपीए प्रमुख बनने की संभावना पर शिवसेना नेता संजय राउत का कहना है कि एनसीपी प्रमुख में देश का नेतृत्व करने की क्षमता है। उनका कहना है कि पवार को देश के मुद्दों का ज्ञान है और लोगों की नब्ज को टटोलने में और पकड़ने में वो काफी माहिर हैं। हालांकि आपको बता दें, Sharad Pawar उन लोगों में से हैं जिन्होंने उन्नीस सौ इक्यानवे में Sonia Gandhi के विदेशी मूल का हवाला देते हुए पार्टी से इस्तीफा दे दिया था। लेकिन अब Sharad Pawar के यूपीए के अगले चेयरपर्सन बनने के अटकलों को लेकर कांग्रेस एनसीपी ने अपना बयान जारी किया है। जी आपको बता दें, एनसीपी के मुखिया Sharad Pawar ने खुद कहा कि मैं यूपीए का नेतृत्व करूंगा। इस खबर में कोई तथ्य नहीं है। Sharad Pawar ने यूपीए के अगले चेयरपर्सन की बात को पूरी तरह से खारिज किया है। हालांकि चर्चा है कि कांग्रेस का अध्यक्ष पद राहुल गांधी और यूपीए का चेयरपर्सन पद एनसीपी चीफ Sharad Pawar संभाल सकते हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह यह भी है कि यूपीए में शामिल विपक्षी पार्टियों के तमाम नेताओं की तुलना में पवार का राजनीतिक कद और उनकी स्वीकार्यता सर्वाधिक हुई है। हालांकि कांग्रेस ने भी इन अटकलों को खारिज किया है। कांग्रेस ने अटकलों को विपक्ष को बांटने की साजिश बताया है। वहीं एनसीपी के प्रवक्ता महेश तापसे ने भी Sharad Pawar के यूपीए के चेयरपर्सन बनने की खबरों का खंडन किया है। उन्होंने कहा कि यूपीए के सहयोगियों के बीच ऐसी कोई चर्चा नहीं हो रही है। ऐसी खबरें कुछ लोग जानबूझकर फैला रहे हैं जिससे कि किसान आंदोलन से लोगों का ध्यान हट सके। कांग्रेस नेता तारिक अनवर ने भी ऐसी खबरों का खंडन किया है। उन्होंने कहा कि ऐसा अफवाहें विपक्ष को बांटने की नीयत से फैलाई जा रही है। हालांकि Sharad Pawar के यूपीए अध्यक्ष बनने की अटकलों पर शिवसेना ने भी बड़ा बयान दिया है। एनसीपी के सहयोगी शिवसेना ने कहा है कि राजनीति में कुछ भी संभव है। पार्टी के वरिष्ठ नेता एवं राज्यसभा सांसद संजय राउत का कहना है कि राजनीति अनिश्चितताओं से भरी है, कोई नहीं जानता कि आगे क्या हो सकता है। शिवसेना प्रवक्ता संजय राउत ने Sharad Pawar के अगले यूपीए अध्यक्ष बनने के सवाल पर कहा है कि हमें खुशी होगी, लेकिन मैं सुना हूं कि उन्होंने खुद इसे खारिज कर दिया है। संजय राउत का कहना है कि अगर आधिकारिक रूप से इस तरह का प्रस्ताव आता है तो हम उसका समर्थन करेंगे। संजय राउत यही नहीं रुके, उन्होंने लगे हाथ कांग्रेस को एक कमजोर पार्टी भी करार दिया। संजय राउत का कहना है कि कांग्रेस अब कमजोर है, इसलिए विपक्ष को एकजुट होने और यूपीए को मजबूत करने की जरूरत है। आपको बता दें, इससे पहले शिवसेना नेता संजय राउत ने गुरुवार को कहा कि राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष Sharad Pawar में देश का नेतृत्व करने के सारे गुण हैं। राउत का कहना था कि पवार के पास बहुत अनुभव है और उन्हें देश के मुद्दों का ज्ञान भी है और वह जनता की नब्ज जानते हैं। उनका कहना है कि उनके पास राष्ट्र का नेतृत्व करने की पूरी काबिलियत भी है। हालांकि आपको बता दें, यूपीए सरकार के समय में जब एनसीपी के मुखिया Sharad Pawar Congress के नेता ही थे, तब उन्हें प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार के तौर पर भी देश के सामने प्रस्तुत किया गया था। अब ऐसी अटकलों को इस बात से ज्यादा बल मिलता है कि उन्हें कभी प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार बनाया गया था। हालांकि कांग्रेस का अगला अध्यक्ष कौन बनेगा इसका तो पता नहीं, लेकिन यूपीए का अगला चेयरपर्सन Sharad Pawar को बनाए जाने के अटकलों को खुद Sharad Pawar ने खारिज किया है और कांग्रेस ने भी इस बात को खारिज किया है। इस खबर को पूरी तरह से राजनीति से प्रेरित बताया है। वहीं आपको बता दें, किसान आंदोलन के बीच हरियाणा में भी नगर निगम का चुनाव होना है, जिसका बिगुल बज चुका है। आपको बता दें, सोनीपत नगर निगम चुनाव का बिगुल बज चुका है। प्रदेश में और केंद्र में राज कर रही भाजपा पूरे जोश में है, लेकिन बड़ौदा उपचुनाव में जीत से कांग्रेस भी जोश में है। अभी कुछ दिन पहले तक जहां कांग्रेस के पास उम्मीदवारों की कमी दिखाई दे रही थी, वहीं सिंबल पर चुनाव लड़ने की घोषणा से ही कांग्रेस के पास उम्मीदवारों की लाइन लग गई है। दूसरी ओर रूलिंग पार्टी यानी भाजपा से टिकट के चाहने वालों की भी लाइनें प्रतिदिन लंबी होती जा रही है। सबसे मजे की बात यह है कि दोनों ही पार्टियां अभी तक अपने मेयर पद के दावेदार को तय नहीं कर पाई हैं। विधानसभा से अधिक क्षेत्र और विधायक से अधिक खर्च करने की क्षमता के चलते मेयर का पद खास भी हो जाता है। ऐसे में दोनों ही पार्टियां उधेड़-बुन में लगी हुई हैं। हालांकि दोनों पार्टियों में एक कॉमन बात यह नजर आ रही है कि भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस दोनों पार्टियों में मेयर पद के लिए पंजाबी नेता पहली पसंद बने हुए हैं। इतना ही नहीं, दोनों पार्टियों की गुप्त बैठकें भी होने लगी हैं। इन गुप्त बैठकों के जरिए मेयर पद के लिए सहमति बनाने के साथ साथ कुछ वार्डों में पार्षद पद के लिए भी उपयुक्त चेहरे का चुनाव करने का काम चल रहा है। हालांकि मेयर पद के प्रत्याशियों की भीड़ में भारतीय जनता पार्टी थोड़ी कमतर आंकी जा रही है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के पास जो नेता है वह चुनाव लड़ना नहीं चाहते। इसी वजह से भारतीय जनता पार्टी को मेयर पद का उम्मीदवार ढूंढने में काफी मशक्कत करनी पड़ रही है। आपको बता दें कि सोनीपत नगर निगम के चुनाव 27 दिसंबर को होंगे। इसी के साथ ही मेयर के साथ साथ 20 वार्डों के पार्षदों के लिए भी चुनाव एक साथ होंगे। आपको बता दें, नगर निगम चुनाव में दो लाख छियालीस हजार आठ सौ इकहत्तर मतदाता अपने मत का प्रयोग करेंगे। आपको बता दें, नगर निगम चुनाव के लिए 11 से 16 दिसंबर तक नामांकन दाखिल किए जाएंगे। इसके बाद 17 दिसंबर को नामांकन पत्रों की छंटनी का कार्य किया जाएगा। नामांकन वापसी की तिथि 18 दिसंबर की है और मतगणना 30 दिसंबर को की जाएगी। यानी 27 दिसंबर को नगर निगम के चुनाव होंगे और 30 दिसंबर को वोटों की गिनती होगी। आपको बता दें, कांग्रेस पार्टी में भी नगर निगम के मेयर और पार्षद के लिए प्रत्याशियों की भीड़ जुटी हुई है। मेयर पद के लिए अब तक 10 आवेदन आ चुके हैं, जबकि पार्षद पद के लिए 135 से ज्यादा आवेदन प्राप्त हो चुके हैं। कांग्रेस की ओर से चुनाव लड़ने के इच्छुक उम्मीदवारों के लिए आवेदन लेने के साथ ही उनके साक्षात्कार भी लिए जा रहे हैं। बुधवार को वार्ड संख्या 1 से 10 तक के इच्छुक उम्मीदवारों का इंटरव्यू लिया गया। इन वार्डों में अब तक वार्ड संख्या 3 और 10 से केवल एक एक दावेदारों ने ही चुनाव लड़ने के लिए आवेदन किया है। चुनाव संचालन समिति के सदस्य प्रदीप गौतम ने बताया कि वार्ड पार्षदों के बाद मेयर पद के दावेदारों के साथ भी बैठक होगी। इसके बाद यहां से प्रत्याशियों का पैनल 11 सदस्यीय कमेटी को भेजी जाएगी और वहां से प्रदेश अध्यक्ष कुमारी शैलजा के पास यह सूची जाएगी, जो उम्मीदवारों के नामों की घोषणा करेंगी। आपको बता दें, 27 दिसंबर को मेयर के साथ साथ 20 वार्ड के पार्षदों के लिए भी चुनाव होना है, जिसके नतीजे 30 दिसंबर को आएंगे। 30 दिसंबर को ये नतीजे जैसे आते हैं वैसे ही इसका अपडेट लेकर आपके सामने आएंगे।